हेलो बच्चों, सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, क्या आपको पता है जो हमारे आसपास पेड़ होते हैं वो बहुत ही उपयोगी होते हैं, लेकिन हम सबको उनका उपयोग कैसे करना है वो पता नहीं होता। हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे पेड़ हैं जो बहुत ही औषधि होते हैं। उनमें से ही एक नीम का पेड़ है। तो बच्चों, ऐसे ही आज हम एक औषधि पेड़ के बारे में पढ़ने वाले हैं। अपनी हिंदी सुलभ भारती बुक में से पाठ क्रमांक नौ, नीम। तो चलो पहले हम इसे सुर ताल में पढ़ते हैं। ना मैं डॉक्टर, ना मैं ओझा, ना मैं वैद्य हकीम, मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, नाम है मेरा नीम। मेरी सूखी पत्ती डालो, उन्हीं कपड़े अनाज बचा लो। सूखी पत्ती के धुएँ से मक्खी मच्छर दूर भगा लो। घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया। गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। नहीं काटना मुझको तुम, मैं इतनी सुख दे देता। सूरज की किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। सूरज तारे धरती चाँद की जब तक चले कहानी, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। इस कविता को लिखा गया है कवयित्री लता पंत ने। तो चलो अभी हम इस कविता का अर्थ समझते हैं। नीम, ना मैं डॉक्टर, ना मैं ओझा, ना मैं वैद्य हकीम। अभी यहाँ पर ओझा यानी झाड़ फूक करने वाला, यानी हम लोग इंग्लिश में कह सकते हैं कि ब्लैक मैजिशियन, जो तांत्रिक होते हैं ना वो। वैद्य हकीम यानी चिकित्सक, हम इंग्लिश में कहते हैं डॉक्टर। ओके, यहाँ पर नीम कहता है कि मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं ब्लैक मैजिशियन नहीं हूँ और मैं ना वैद्य हकीम मतलब चिकित्सक नहीं हूँ। आगे नीम कहता है कि मैं तो केवल एक पेड़ हूँ, नाम है मेरा नीम। ना मैं डॉक्टर हूँ, ना मैं ओझा हूँ, ना मैं वैद्य हकीम हूँ, मैं तो सिर्फ एक पेड़ हूँ और मेरा नाम नीम है। मेरी सूखी पत्ती डालो, उन्हीं कपड़े अनाज बचा लो। सूखी पत्ती के धुएं से मक्खी मच्छर दूर भगा लो। बच्चों, आपको पता ही है नीम का पत्ता बहुत ही औषधि होता है, जिससे बीमारियां दूर हो जाती हैं, है ना। तो ऐसे ही नीम की सूखी पत्तियां डालने से ऊनी कपड़े, ऊनी कपड़े मतलब ऊन के कपड़े, जो अब हम ठंडी बहुत होती है तब हम स्वेटर डालते हैं ना, तो उसे हम ऊनी कपड़े कहते हैं। तो जब हम नीम के पत्तों को ऊनी कपड़े में और अनाज, अनाज मतलब जब मम्मी बाजार से ज़्यादा चावल लाती है तब उसे बहुत देर तक रखने के लिए, एक साल या छः महीने ऐसे रखने के लिए बहुत सारे उसमें कीड़े पड़ते हैं, है ना। तो उन कीड़ों को दूर करने के लिए हम नीम की पत्तियों को उसमें डालते हैं। जब हम नीम के पत्तियों को अनाज में या ऊनी कपड़े में डालते हैं तो कीड़े मकोड़े उसमें नहीं पड़ते और वह अच्छे से रहते हैं, ठीक है। आगे कहते हैं कि नीम के पत्ते का धुआं करने से मक्खी और मच्छर भाग जाते हैं, है कि नहीं। बच्चों, हम लोगों ने देखा है कि ज़्यादातर लोग घर में बहुत सारे गुड नाइट, कॉइल्स ऐसे मतलब केमिकल भरी चीज़ें यूज़ करते हैं। इससे हमारे शरीर को बहुत ही नुकसान हो जाता है। लेकिन अगर हमारे घर के आसपास कहीं नीम का झाड़ है कि तो उनकी पत्तियां हम लोग निकाल सकते हैं और उनका धुआं करके हम मच्छर और मक्खी को दूर भगा सकते हैं और यह कोई हानि नहीं पहुंचाता, बल्कि यह बहुत लाभदायी होता है, ठीक है। घनी पत्तियों के कारण शीतल है मेरी छाया, गर्मी और थकान मिटी जो मेरे नीचे आया। अब शीतल यानी ठंडा। बच्चों, आपने नीम का पेड़ तो देखा ही होगा। नीम के पेड़ में बहुत सारी पत्तियां होती हैं।
तो इसीलिए कवयित्री कहती है कि नीम के पेड़ पर घनी पत्तियां होती है और इसके कारण नीम के पेड़ के आसपास बहुत ही ठंडा या शीतल होती है। जो कोई भी नीम के पेड़ के छाए में होता है वो बहुत ही ठंडा महसूस करने लगता है और जो कोई भी उसके नीचे आता है, गर्मी और थकान उनकी मिट जाती है, क्योंकि उसके नीचे छाया कैसी होती है, बहुत ही शीतल होती है, ठंडी होती है। ओके, तो यहाँ पर कहा है कि कि जब हम नीम के झाड़ के नीचे जब हम खड़े होते हैं या बैठे होते हैं तब गर्मी और थकान मिट जाती है और हम लोगों को ठंडा महसूस होता है। आगे कहते हैं, नहीं काटना मुझको तुम, मैं इतने सुख दे देता, सूरज के किरणों से मिलकर हवा शुद्ध कर देता। आजकल की दुनिया में बच्चों सब जगह पर पेड़ काट रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको बिल्डिंग्स बनानी होती है, फैक्ट्रीज बनानी होती है। इसलिए नीम यहाँ पर कहता है कि मुझे काटो मत, नहीं काटना मुझको तुम, मैं कितने सुख देता हूँ, मैं बहुत ही उपयोगी झाड़ हूँ, तो मुझे मत काटो। मैं सिर्फ अनाज के कीड़ों को नहीं, मच्छर नहीं भगाता, शीतल नहीं पहुंचाता, बल्कि मैं बहुत ही सुख देता हूँ। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि जब सूरज के किरणें धरती पर पहुंचती है, उसी की मदद से मैं हवा शुद्ध कर देता हूँ। इसके कारण हवा भी शुद्ध होती है। इस तरह नीम का पेड़ बहुत ही लाभदायक है। इसके कारण हवा भी शुद्ध होती है। सूरज तारे धरती चांद की जब तक चले कहानी, हमेशा सबको सुख देने की है मैंने मन में ठानी। मतलब जब तक सूरज, तारे, धरती, चांद ये सब आते रहेंगे तब तक मैं सबको सुख देने के लिए हमेशा तैयार हूँ और ये निश्चय मैंने अपने मन में ठाना है। तो बच्चों समझ में आई ये कविता? चलो देखते हैं हम लोग ने क्या सीखा। तो इस कविता में लता पंत जी ने नीम की आत्मकथा वर्णन की है। ठीक है, नीम का पत्ता औषधि है जिससे बीमारियां दूर हो जाती हैं।
नीम की सूखी पत्तियां डालने से ऊनी कपड़े और अनाज अच्छे रहते हैं। नीम के पत्ते का धुआं करने से मक्खी मच्छर भाग जाते हैं। इस तरह नीम का पेड़ बहुत ही लाभदायक है। इसके कारण हवा भी शुद्ध देती है। गर्मी से थके लोगों को उसके पेड़ के नीचे आराम मिलता है। इस तरह नीम का महत्व बताया गया है। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये कविता समझ आ गई होगी। तो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.